Good morning friends, मैं हूं dr sachin mittal। आज से Navratre शुरू हो रहे हैं एंड Navratre में बहुत सारे लोग Fasting यानी कि व्रत भी रखते हैं। Fasting एक ऐसा तरीका है जो कि ना सिर्फ इंडिया में बल्कि बहुत सारे कल्चर्स, रिलीजन्स में दुनिया भर में सदियों से फॉलो किया जा रहा है। और इसके कुछ एडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस, बॉडी को टॉक्सिन से गेट रिड करने में हेल्प करती है, <clears throat> ओवरऑल डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करती है जिसको हम पाचन क्रिया का नाम देते हैं, एंड इन्फ्लेमेशन को कम करती है एंड ओवरऑल हमारे मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करती है। तो इसमें लेकिन जब हम कुछ खाएं तो उस समय कुछ ज़्यादा फैटी, फ्राइड या तला हुआ खाएं तो वो कोई फ़ायदे वाली चीज़ नहीं रहेगी। Fasting के दौरान हमारे लेवल्स डिप ना हो तो इसके लिए हमें थोड़ी-थोड़ी देर बाद वाटर इनटेक यानी कि पानी की मात्रा लेते रहने चाहिए, स्पेशली वार्म वाटर सिप करते रहना चाहिए। कई diabetes के लोगों में Fasting रिकमेंडेड नहीं होता। जी हाँ, रिकमेंडेड नहीं होता बिकॉज उनको कई बार मेडिकेशंस ऐसी चल रही होती हैं जिससे शुगर डिप कर सकती है, लो जा सकती है। तो उसमें ब्लाइंडली Fasting ना करें, अपने डॉक्टर को कंसल्ट किए बिना Fasting ना करें, बिकॉज लो शुगर जानलेवा भी हो सकती है, हाइपोग्लाइसीमिया भी हो सकता है। तो ओवरऑल जब भी आप फास्ट करें तो अपना एनर्जी लेवल्स डिप मत करने दें, कुछ ना कुछ खाते रहें, स्पेशली वेजिटेबल्स खाएं, फ्रूट्स खाएं, शुगर वाली चीज़ें, फैटी फ्राइड चीज़ें बिल्कुल मत खाएं। जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ कि मीठा बोलना ज़रूरी है, खाना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। Wishing you, wishing you and your family lots of good health and happiness in the coming festive season. Thank you so much.